हेलो एवरीवन, आज हम लोग Mutation के कुछ बेसिक की बात करेंगे और उसके अलावा हम लोग आपका पॉइंट और Frameshift Mutation डिस्कस करेंगे। Mutation में हम लोग स्पॉन्टेनियस Mutation क्या है, इंड्यूस Mutation क्या है, ये सारे नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। बट आज जो हमारा फोकस है वो पूरा का पूरा होने वाला है कि भाई यहाँ पे बेसिक कॉन्सेप्ट क्या होता है, ठीक है। तो अगर Mutation जानना है तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए what is Codon, आखिर Codon क्या है, ठीक है। तो Codon से पहले हम देखते हैं सारी स्टोरी जो स्टार्ट होती है वो होती है एमआरएनए या फिर मैसेंजर आरएनए के साथ, ठीक है। तो ये आप समझ लो क्या है, मैसेंजर आरएनए है, ठीक है। This is mRNA, this is known as mRNA, ठीक है। चलो एमआरएनए किस चीज़ का बना है ये जानना जरूरी है। एमआरएनए बना होता है अलग अलग न्यूक्लियोटाइड्स का, ठीक है। अभी मैं ये नहीं बताऊंगा आपको Nucleotide क्या होता है। आप Nucleotide मान लो कुछ केमिकल होते हैं, ठीक है। डीएनए वगैरह भी इसी से बना होता है, ठीक। तो Nucleotide की बात छोड़ी जाए, अभी क्या है कि आपका Nucleotide से जो है पूरा का पूरा एमआरएनए बना होता है और ये Nucleotide तीन तीन के सेट में अरेंज होते हैं, ठीक है। तीन तीन के सेट में अरेंज है क्या Nucleotide, जिससे बन गया क्या एमआरएनए आपका बन गया, ठीक। अब भाई इन Nucleotide का फायदा क्या है और तीन तीन के सेट में क्यों अरेंज है? जो ये तीन तीन के सेट में अरेंज है इसको हम बोलते हैं Codon, ठीक है। जो Nucleotide आपके तीन तीन के सेट में अरेंज है, these are known as codon, ठीक। और इस Codon का फायदा क्या है, ये तीन तीन के सेट में ही अमीनो एसिड्स बनाते हैं। क्या बनाएंगे ये? अमीनो एसिड बनाएंगे। जैसे आपका जीसीयू है, ये आपका एलानिन अमीनो एसिड के लिए कोड करता है, ठीक है। तो आपका एमआरएनए का सारा रोल ही क्या है कि ये आपका क्या करता है, आपका अमीनो एसिड बनाता है और अमीनो एसिड बाद में क्या करते हैं, प्रोटीन बनाते हैं। अमीनो एसिड जब आपस में जुड़ेंगे then they will form protein, ये बना देंगे प्रोटीन। और भाई प्रोटीन का तो सारा खेल है, हमारी जो फिजिकल बॉडी है, ठीक है, हमारी जो फिजिकल बॉडी होती है वो आपका, और जो हमारा फिनोटाइप होता है वो सारा का सारा प्रोटीन की वजह से ही होता है, जैसे भी हमारा स्ट्रक्चर आया हुआ है, ठीक है, ठीक है। तो Codon से अमीनो एसिड या प्रोटीन का बनना, this is known as translation. इसी को हम बोलते हैं क्या, ट्रांसलेशन बोलते हैं इसको। तो इतनी बात सबसे पहले समझ में आनी चाहिए कि भाई एमआरएनए है जिसमें Nucleotide से जो बना है और Nucleotide तीन तीन के सेट में है जिसको हम बोलते हैं Codon. क्यों? क्योंकि ये Codon अमीनो एसिड के लिए कोड करता है, अमीनो एसिड बनाता है, ठीक है। इतना प्रोसेस आपको बस समझना है पहली चीज, ठीक है। चलो, बट यहाँ पे एक और चीज़ का ध्यान में देना है। ऐसा नहीं होता कि भाई एमआरएनए में जितने भी कोडॉन्स हैं सारे के सारे आपके प्रोटीन बना देंगे, कि भाई ये भी प्रोटीन बना रहा है, ये भी बना रहा है, ये भी बना रहा है, ये भी बना रहा है, ऐसा नहीं होता, ठीक है। इसके लिए क्या होता है, कुछ होते हैं स्टार्ट Codon और कुछ होते हैं स्टॉप Codon. मतलब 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 यहाँ मान लो जैसे AUG है, इसको हम कहते हैं स्टार्ट Codon, कि आपका क्या है, इसके बाद आपके अमीनो एसिड जो है वो बनना स्टार्ट होंगे। इससे पहले जो था वो अमीनो एसिड नहीं बनाएगा, जहाँ पे स्टार्ट Codon आएगा वहीं से अमीनो एसिड बनना स्टार्ट होंगे। और आपके तीन होते हैं स्टॉप Codon, तो आपका जैसे ही स्टॉप Codon आएगा तो यहाँ पे आपका क्या होगा, अमीनो एसिड बनना बंद हो जाएगा, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे अगर हम बात करें तो जो इसके बीच में आएगा यही अमीनो एसिड और प्रोटीन बनाने वाले हैं, इसके पहले या इसके बाद वाले आपका अमीनो एसिड नहीं बनाएंगे, ठीक है। तो ये हो गई कहानी स्टार्ट और स्टॉप Codon की, ठीक है। अब चलो बात कर देते हैं Mutation की। Mutation की बात से पहले एक और चीज़ बताऊं, जैसे हम लोग अभी एग्जाम्पल लेके चलने वाले हैं। एग्जाम्पल मतलब आपका एग्जाम्पल क्या लेके चलने वाले हैं हम लोग कि आपका दो एग्जाम्पल लेंगे, एक लेते हैं एलानिन का और एक लेंगे किसका, ग्लाइसिन का, ठीक है। दो एग्जाम्पल हम लोग यहाँ पे लेके चलेंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट स्लाइड के लिए आप आंखें बंद कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि नेक्स्ट स्लाइड में क्या है कि अलग अलग Codon से जो अलग अलग अमीनो एसिड के लिए कोड करते हैं, तो ये आपको ध्यान में नहीं रखना है। आप चाहो तो स्टार्ट और स्टॉप Codon बस दो चीज़ें याद कर सकते हो। यहाँ पे हम लोग एग्जाम्पल के तौर पे एलानिन और ग्लाइसिन वाला पार्ट लेके चलेंगे, ठीक है। और एक चीज़ का ध्यान देना थोड़ा सा यहाँ पे, जैसे ये है तो यहाँ पे आप देखोगे कि G C, G C, G C, G C, जितने भी जी सी वाले हैं सब एलानिन के लिए कोड करते हैं, और जो लास्ट में आपका नंबर जो तीसरा वाला Nucleotide है उससे इतना फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि आपका तीसरा Nucleotide चेंज हो रहा है फिर भी आपका जो अमीनो एसिड है वो सेम बन रहा है, ठीक है। ऐसा हर जगह नहीं होता, but most of the cases में क्या होगा आपका कि जो आपका तीसरा वाला Nucleotide है उससे फर्क नहीं पड़ता इतना ज़्यादा, आपका सेम अमीनो एसिड बन जाता है। सेम केस ग्लाइसिन का भी है कि जितने जी जी वाले हैं वो सारे के सारे यहाँ पे ग्लाइसिन बनाएंगे, ठीक है। चलो फिर आ जाओ, फिर अब हम डिस्कस करते हैं कि भाई Mutation क्या है। तो एग्जाम्पल हम ये दो लेके चलेंगे, आपका एलानिन के लिए कौन कौन कोड कर रहा है, ग्लाइसिन के लिए कौन कौन कोड कर रहा है, और साथ में स्टार्ट और स्टॉप Codon क्या है, ये इन्फॉर्मेशन हमारे पास है। तो अब हम करेंगे एमआरएनए का ट्रांसलेशन और कराते हैं इसके अंदर Mutation. अगर नॉर्मल यहाँ पे प्रोसेस ट्रांसलेशन का चलता तो भाई ये एमआरएनए है, यहाँ से होना था ट्रांसलेशन या फिर अमीनो एसिड का बनना स्टार्ट, और आपका फिर जैसे जीसीयू है, इसका हम लोग अमीनो एसिड बनाएंगे तो जीसीयू क्या बनाएगा, जीसीयू बनाएगा आपका एलानिन, ठीक है। इसी तरीके से जीसीए भी आपका बनाएगा क्या, एलानिन, जीजीए आपका बनाएगा ग्लाइसिन। देखो अमीनो एसिड बहुत सारे हैं, सिंप्लीफाई करने के लिए एग्जाम्पल के लिए हमने बस एलानिन और ग्लाइसिन दो को चूज कर लिया। जीजीसी भी आपका बनाएगा यहाँ पे ग्लाइसिन, और आपका स्टॉप Codon आते ही ये प्रोसेस जो है रुकने वाला है, ठीक है। ये आपका नॉर्मल प्रोसेस होना था। अब हम बात करेंगे Mutation की, जिसमें सबसे पहले आएगा क्या, Point Mutation. सबसे पहले आएगा क्या, Point Mutation. अब now what is point mutation? भाई Point Mutation का मतलब ये हुआ कि कोई एक सिंगल Nucleotide में चेंज आएगा। सिंगल Nucleotide मतलब या तो हो सकता है इसमें चेंज आए, या इसमें आए, या इसमें आए, मतलब किसी एक Nucleotide के अंदर चेंज आएगा, उसी को हम बोलते हैं क्या, Point Mutation. अब देखो होता क्या है इसमें, मान लो कि यू था, अब यू अगर Mutation हो के यू की जगह मैं बना दूं क्या, ए। समझ आई बात, क्या बोला मैंने कि भाई यहाँ पे यू था, इसमें Mutation होके हम लोग ए बना देते हैं, ठीक है। तो जी सी ए बन गया, ठीक। अब भाई ये आपका किसके लिए कोड करेगा, जी सी ए। देखो यहाँ पे जी सी ए एलानिन, मतलब जो अमीनो एसिड पहले बन रहा था आपका वही अमीनो एसिड आपका अभी भी बन रहा है, तो इससे कोई ज़्यादा, बहुत ज़्यादा फर्क पड़ने नहीं वाला, ठीक है। Mutation आपका जरूर हुआ है, यू की जगह ए आ गया, बट Mutation के बाद भी जो पहले अमीनो एसिड बन रहा था सेम बन रहा है, तो प्रोटीन बनने में भी इतना कोई फर्क नहीं पड़ने वाला यहाँ पे, ठीक है। इसको हम बोलते हैं Silent Mutation.
This is known as silent mutation. क्या हुआ यहाँ पे, जो अमीनो एसिड पहले बन रहा था वो भी, वो आपका सेम अमीनो एसिड अभी बनेगा, तो प्रोटीन भी सेम बनेगा, इतनी कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं होगी। This is known as silent mutation. ठीक है, तो ये Point Mutation का फर्स्ट टाइप हुआ Silent Mutation. अब सेकंड पे आते हैं। अब मान लो कि क्या होता है, अब मान लो कि यहाँ पे क्या होता है कि मान लो कि आपका जो यहाँ पे सी था, ठीक है, ये जो सी था, अब इसमें Mutation हो जाए और सी की जगह Mutation होके यहाँ पे जी बन जाए, तो अब क्या बन गया यहाँ पे, जी जी यू बन गया। अब जी जी यू किसके लिए कोड करेगा भाई, जी जी यू दिख रहा होगा ग्लाइसिन के लिए, मतलब एलानिन बनना था, अब एलानिन नहीं बनेगा, अब एलानिन की जगह क्या बन जाएगा भाई, ग्लाइसिन बन जाएगा। ठीक है, तो अब यहाँ पे दिक्कत होगी थोड़ा सा, ठीक है, यहाँ पे क्या होगी, दिक्कत होगी। एलानिन बनना था और इस तरीके से यहाँ पे पूरा प्रोसेस चलना था और फिर जाके प्रोटीन बनना था। यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे ग्लाइसिन बन गया, अब जो प्रोटीन बनेगा वो डिफरेंट बन जाएगा। ठीक है, और हो सकता है भाई वो जो प्रोटीन है वो उसका फंक्शन जो है वो कोई दूसरा हो या फिर जो है वो फंक्शन है अपना खो देगा। ठीक है, इसको हम कहते हैं क्या, missense mutation. This is known as missense mutation, क्योंकि यहाँ पे जो सेंस है वो तो मिस हो गया, प्रोटीन तो बन जाएगा भले, बट उसका जो फंक्शन है वो चेंज हो जाएगा यहाँ पे, या फिर फंक्शनल वो नहीं रहने वाला। क्यों? क्योंकि भाई अब जो है अमीनो एसिड में चेंज आ गया। ठीक है, समझ गए। तो Silent Mutation में क्या था, सेम अमीनो एसिड बन रहा था Mutation के बाद भी। मिस सेंस में क्या हो गया कि Mutation के बाद अमीनो एसिड जो बन रहा था वो चेंज हो गया, तो जो प्रोटीन बन रहा था उसमें भी चेंजेस आ जाएंगे। ठीक है, अब तीसरा टाइप का देखो, अब तीसरे टाइप पे आते हैं। ठीक है, दो टाइप के Mutation हो गए हमारे यहाँ पे। चलो इसको डिलीट करा जाए फिर। ठीक है, वापस आते हैं हम लोग अपने एलानिन के ऊपर ही। ठीक है, चलो ये प्रोसेस चल रहा था हमारा आराम से, एलानिन यहाँ बना रहे थे हम, एलानिन। ठीक है, चलो अब देखो थर्ड टाइप में क्या होता है। अब मान लो कि जैसे ये वाला है, ठीक है, अब मान लो कि हम लोग यहाँ पे Mutation कराते हैं। अब हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे Mutation कराते हैं। कैसे कराते हैं, ये जी वाले Nucleotide में देखो Point Mutation क्यों है, क्योंकि सिर्फ एक Nucleotide हर जगह चेंज हो रहा है। अब एक में क्या हो गया कि भाई सेम अमीनो एसिड बनेगा, तो हमने बोला भाई इसको हम बोलेंगे Silent Mutation, क्योंकि भाई साइलेंट से जो काम पहले हो रहा था वही अभी भी हो रहा है, पता भी नहीं चला Mutation हो गया। ठीक है, दूसरा हमने बोला भाई मिस सेंस, कि यहाँ पे प्रोटीन का पूरा सेंस बिगड़ गया, क्यों, क्योंकि अमीनो एसिड जो था वो डिफरेंट बन गया। अब तीसरा क्या होगा, तीसरे में मान लो यहाँ पे अगर Mutation हो गया और इसकी जगह मान लो जी की जगह यहाँ पे यू आ गया, ठीक है, तो यहाँ पे दिक्कत क्या होगा कि यू जी ए बन गया, मतलब it is a stop codon. U G A क्या है, स्टॉप Codon है। स्टार्ट तो यहाँ से होगा अमीनो एसिड बनना, एलानिन बना, एलानिन बना, बस खत्म कहानी, इसके आगे जाएगा ही नहीं। क्यों? क्योंकि स्टॉप Codon पहले ही आगे Mutation की वजह से। ठीक है, तो ये वाला थोड़ा ज़्यादा डेंजरस है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे प्रोटीन जो है वो पूरा नहीं बन पाएगा, तो यहाँ पे प्रोटीन जो है वो प्री मेच्योर रहेगा या फिर कंप्लीट नहीं बनेगा। ठीक है, तो that is known as That is known as nonsense mutation, है ना। नॉनसेंस ही तो हो गया क्योंकि कोई सेंस ही नहीं बना, प्रोटीन हमारा कंप्लीट बनेगा ही नहीं। क्यों नहीं बना? क्योंकि Mutation होके स्टॉप Codon बन गया और इसने जो प्रोटीन था उसको पहले ही रोक दिया, तो प्रोटीन आपका कंप्लीट यहाँ पे नहीं बनेगा। That is nonsense mutation. तो तीन टाइप होते हैं किसके, Point Mutation के। तो चलो इसको लिखा हुआ भी देख लेते हैं एक बार के लिए, समझ में आई बात। तो ये सब आपके जीन Mutation के अंदर आते हैं, जो जीन में आपका Mutation हो रहा है, ये Point Mutation या frameshift Mutation. तो Point Mutation की हमने बात करी तो Silent Mutation में हमने क्या बोला कि ये आपका एक्सप्रेसिव नहीं है। क्यों? क्योंकि जो पहले अमीनो एसिड बन रहा था सेम बाद में भी बनता है। मिससेंस में हमने क्या बोला कि यहाँ पे अब जो अमीनो एसिड है वो डिफरेंट बनने लगेगा तो प्रोटीन भी जो है आपका वो चेंज हो जाएगा। नॉनसेंस में हमने क्या बोला कि भाई Mutation से स्टॉप Codon बन गया और स्टॉप Codon अगर बन गया तो आपका जो प्रोटीन है वो प्रीमेच्योर रहेगा या पूरा कंप्लीट नहीं हो पाएगा। तो this is आपका Point Mutation. अब देखो frameshift Mutation भी हम लोग इसी से समझ लेते हैं दो मिनट के अंदर, ठीक है। ये रहा हमारा एमआरएनए। एमआरएनए बना होता है आपका Nucleotide में जो तीन तीन के सेट में लगे होते हैं, जिनको हम बोलते हैं क्या, Codon, ठीक। अब देखो फ्रेम शिफ्ट क्या होगा। फ्रेम शिफ्ट के दो टाइप होते हैं, frame shift mutation, frame shift mutation. अब इसके दो टाइप हैं। फर्स्ट टाइप हम कहेंगे इंसर्शन, ठीक है। इंसर्शन मतलब अब मान लो कि क्या है यहाँ पे, मान लो कि आप कोई एक Nucleotide जो है वो ऐड हो जाए, मतलब यहाँ पे मान लो कि जी एक और आ जाए, ठीक है। अब भाई तीन तीन के सेट में अरेंज थे यहाँ पे Nucleotide, अब यहाँ पे क्या हो गया, एक का एडिशन हो गया तो पूरा सीक्वेंस बिगड़ने वाला है। क्यों बिगड़ने वाला है? क्योंकि अब जो रीडिंग होगी वो यहाँ से स्टार्ट होगी, जी जी सी, ये तीन एक साथ हो गए, यू जी सी ये तीन एक साथ हो गई, ए जी जी, ए जी जी, सी यू ए, ए ए you C I, इस तरीके से आगे अब बढ़ जाएगा। आपका स्टॉप Codon तक अब यहाँ पे बिगड़ चुका है, पूरा फ्रेम शिफ्ट हो गया। क्यों? क्योंकि सिर्फ एक Nucleotide यहाँ पे ऐड हुआ था और ये पड़े किसमें जाएंगे हमेशा, तीन तीन के सेट में पड़े जाएंगे। तो पहले जो आपका जी सी यू बनना था उसकी जगह अब क्या हो गया, पहला अमीनो एसिड आपका जी जी सी हो गया। तो इस तरीके से पूरा फ्रेम ही शिफ्ट हो गया। और ये वाला आपका Point Mutation से बहुत ज़्यादा डेंजरस है, क्योंकि सारे Codon यहाँ पे बदलने लग जाते हैं और सारा अमीनो एसिड, सारा प्रोटीन, सब कुछ ही चेंज हो जाता है। तो that is frame shift mutation, ठीक है। इसका एक और टाइप है, सेम चीज़ है यहाँ पे। क्या टाइप हुआ अब, अगर मान लो कि यहाँ पे एक इंसर्शन था, अब उसके साथ आपका एक सिमिलर सी चीज़ है, क्या डिलीशन, क्या है भाई डिलीशन, मतलब अगर कोई एक Nucleotide डिलीट हो गया या रिमूव हो गया बाई चांस किसी भी गलती से, ठीक है, तो भी तो फ्रेम शिफ्ट हो गया सी यू जी, क्योंकि भाई पढ़ने तो तीन तीन के सेट में ही है। तो ये देख रहे हो आप, तीन तीन का सेट पूरा का पूरा बिगड़ जाएगा। तो ये भी आपका क्या है, frameshift Mutation के टाइप हो गए, इंसर्शन एंड डिलीशन। तो this is known as frame shift mutation and it is वेरी मच डेंजरस, बहुत ज़्यादा खतरनाक होता है Point Mutation से, ठीक है। तो यहाँ पे Frameshift Mutation के बारे में ही ये सारी चीज़ें लिखी हुई हैं जो आपका काफ़ी ज़्यादा ये डेंजरस भी होता है, ठीक है। तो ये आपका आज का कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट है जो आपको जानना जरूरी है। बाकी Mutation हम लोग आगे कंटिन्यू रखेंगे, ठीक है। उसके अलावा अगर आपको AFO का बैच ज्वाइन करना है तो 22 अगस्त से स्टार्ट हो रहा है, जहाँ पे आपको बेसिक कॉन्सेप्ट से लेकर एडवांस तक सब पढ़ाया जाएगा, ठीक है। तो आपको ज्वाइन करना है तो यहाँ पे नंबर दिया हुआ है 9306021110, आप इस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो। आई होप आपको समझ में आया होगा, कमेंट करके जरूर बताना समझ में आया या फिर और थोड़ा एक्सप्लेनेशन की जरूरत है। थैंक यू सो मच, बाकी आपसे मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो पे।